तुर्का ने चहलगानी का गठन गुलाम वंश के शासक इलतुतमिश ने किया था। यह दल विशेश रूप से चालीस तुर्क और गैर तुर्की गुलामों का एक समूह था, जिसे चालीसा के नाम से भी जाना जाता है। यह भारतिय उपमहा द्वीप का पहला नियमित मंत्री स्त्रिय निकाय था, जिसने प्रशासनिक द्रढ़ता और सत्ता संतुलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।